जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, मैं राजकुमार, आज मैं आपको बताऊंगा कि electric scooter हमारे लिए कितना किफ़ायती है, कितना ज़रूरी है और इससे हमें क्या-क्या बचत होती है और हमें किस टाइप का, कौन सी बैटरी वाला electric scooter लेना चाहिए। तो दोस्तों, अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, electric scooter हमारे जीवन में बहुत महत्व रखता है। आजकल आप देख ही रहे हैं पेट्रोल का दाम हमारा हंड्रेड से ऊपर पहुंच गया है। इस कंडीशन में दोस्त, दोस्तों जो मिडिल क्लास के लोग होते हैं उनके लिए अपने जो स्कूटर होता है या फिर मोटरसाइकिल होता है उसको चलाने के लिए भी सोचना पड़ता है। हम कहीं अपना scooty या फिर मोटरसाइकिल बाहर निकालते हैं तो उसके लिए सोचना पड़ता है कि पेट्रोल के दाम इतने महंगे हैं और हम इसको कैसे चलाएं। तो दोस्तों, इसका भी विकल्प है, अगर हम कोशिश करें तो इसका भी विकल्प है। आजकल मार्केट में तरह-तरह के electric scooter हैं जिनकी मदद से हम कम पैसों में ज़्यादा दूरी तय कर सकते हैं और अपना काम निकाल सकते हैं और अपने पैसे की बचत कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह एक electric scooter AMPERE company का है, MAGNUS- PRO, जो कि बहुत ही बढ़िया स्कूटर है, बहुत ही दमदार स्कूटर है, ड्यूरेबल है और इसके अंदर lithium ion battery है। दोस्तों, सबसे बड़ा फ़ायदा है इसके अंदर lithium ion battery है। वैसे इसके और भी वेरिएंट हैं जो lead acid battery में भी हैं, लेकिन lithium ion battery का जो विकल्प है वो बहुत ही अच्छा है दोस्तों, क्योंकि lithium ion battery जल्दी ख़राब नहीं होती और उसकी वारंटी भी तीन से चार साल रहती है दोस्तों। तो दोस्तों, ये आपकी स्क्रीन के ऊपर MAGNUS- PRO scooter दिखाई दे रहा है, जो कि बहुत ही शानदार दमदार स्कूटर है। इसको मैंने दो महीने पहले ग्वालियर सिटी से परचेज किया था। दोस्तों, बिल्कुल भी शिकायत नहीं, मैं दो महीने से इसको बराबर चला रहा हूँ, डेली चलाता हूँ, डेली पचास से साठ किलोमीटर रन करता हूँ, लेकिन इसमें कोई भी शिकायत नहीं और बहुत ही स्मूथ चलता है दोस्तों। एक बार चार्ज करने से अस्सी से नब्बे किलोमीटर तक का mileage देता है दोस्तों। और एक बार चार्ज करने में हमारा इलेक्ट्रिसिटी बिल मुश्किल से दो यूनिट आता है, जो कि हमें सात रुपये पर यूनिट के हिसाब से चौदह रुपये का पड़ता है। चौदह रुपये के इलेक्ट्रिसिटी में हम नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करते हैं। तो दोस्तों देखिए कितना बचत होता है। तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है मैं ये नहीं कहता कि आप अपना पेट्रोल वाला जो भी स्कूटर scooty है उसको बेच दो, लेकिन ये विकल्प है आपके पास। आप electric scooter भी खरीद सकते हैं जिससे बिल्कुल नॉइज़ फ्री स्कूटर है, इसको पता भी नहीं चलता हम रोड पर चलते हैं कि हमारा स्कूटर चल रहा है कि नहीं चल रहा है। बड़ा स्मूथली चलता है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप लोग उचित समझें तो electric scooter इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों दो महीने में मैंने इसको 2000 किलोमीटर के आसपास चला लिया है, लेकिन बिल्कुल शिकायत नहीं है। और charging टाइम भी इसका बहुत ही कम है, चार से पाँच घंटे में फुल चार्ज हो जाता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसके जो एसेसरीज़ हैं, इसका वीएलडीसी मोटर है जो कि बहुत ही दमदार मोटर है, शॉकर हैं जो कि रोड पर गड्ढों में पता भी नहीं चलता कि हम गाड़ी चला रहे हैं कि नहीं चला रहे हैं। तो दोस्तों देखिए इसका यह डिस्प्ले मीटर है और ये इसके लाइट का स्विच है, जो फ्रंट लाइट है उसके लिए ये स्विच दिया हुआ है। इसमें एलईडी लाइट है दोस्तों, हेलोजन लैंप नहीं है, एलईडी लाइट है। इसकी रोशनी भी काफ़ी दूर तक जाती है। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने ऑन किया हुआ है, अभी दिन का टाइम है। ये इसका डिपर है, फोकस अप डाउन होता है। दोस्तों इस गाड़ी का फिनिशिंग इतना शानदार है कि आप बिलीव नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल चमकता रहता है गाड़ी हमारा। एक बार सिर्फ कपड़ा ऊपर से मार दो तो गाड़ी हमारा बिल्कुल चमकता रहता है। ये दोस्तों इसका इग्निशन स्विच है। जब भी हम चाबी लगाते हैं तो हमारा गाड़ी डायरेक्ट ऑन नहीं होता जब तक हम इस स्विच को प्रेस नहीं करते। ये स्विच प्रेस करेंगे तो ये ग्रीन वाला एलईडी जल जाता है, इसका मतलब होता है हमारा गाड़ी रेडी पोजीशन में है, अब हम चल सकते हैं। देखिए ये इसका दोस्तों डिस्प्ले मीटर है जिसके अंदर हमारा गाड़ी कितना चल चुका है, कितना speed से चल रहा है, स्पीडोमीटर, ऑडोमीटर सब कुछ रहता है। ये दोस्तों इसका मोड सिलेक्शन स्विच है। इसके अंदर दो मोड दिए रहते हैं, एक तो लो मोड है एल, एच हाई मोड है। दोस्तों लो मोड पर यह फुल चार्ज होने पर 30 किलोमीटर तक का speed पकड़ता है और मीटर के अंदर शो भी करता है दोस्तों। जब लो मोड पर होती है तो यहाँ पर मीटर के अंदर वन शो करता है ये ऊपर कॉर्नर में, राइट कॉर्नर में, और जब हाई पे रहता है तो दो डिस्प्ले होता है। इससे हमें पता चल जाता है हमारा स्कूटर कौन से मोड में चल रहा है। ये दोस्तों बैटरी की हेल्दी कंडीशन को दिखाता है ये, और ये डंडे अपने आप कम होते जाते हैं अगर हमारा बैटरी डिस्चार्ज होता है। तो दोस्तों देखिए।
सॉरी उन्नीस सौ तिहत्तर किलोमीटर हमारा गाड़ी चल चुका है। अभी सिर्फ इसको दो महीने मेरे को लिए हुए हुआ है और उन्नीस सौ तिहत्तर किलोमीटर चल चुका है दोस्तों। ये दोस्तों इसका हेडलाइट का जो डिपर का स्विच है, ये हॉर्न दिया हुआ है और ये लेफ़्ट राइट इंडिकेटर के स्विच दिए हुए हैं दोस्तों। इसके फ्रंट में भी ऊपर भी डिस्प्ले होता है। अगर हम लेफ़्ट इंडिकेटर दबाते हैं तो लेफ़्ट साइड का एलईडी जलता है और राइट इंडिकेटर जलाते हैं तो राइट साइड का एलईडी जलता है। देखिए दोस्तों कितना इसके बीच में स्पेस भी काफ़ी है। हम एक सिलेंडर या फिर कोई भी बड़ा सामान बड़े आसानी से इसको कैरी कर सकते हैं, रख सकते हैं। दोस्तों इसका सीट का साइज़ भी बहुत बड़ा है। इसके साथ एक रिमोट की दिया हुआ है जो कि इसके अंदर एंटी थ्रस्ट सिस्टम भी दिया हुआ है। इसके अंदर दो की है, एक इसको बैटरी कंपार्टमेंट को ओपन करने के लिए दिया हुआ है, दूसरा गाड़ी को रन कराने के लिए दिया हुआ है। तो दोस्तों इसको हम बगैर की के भी अपने रिमोट की मदद से ऑपरेट कर सकते हैं। ये देखिए, जैसे हमने ये स्विच प्रेस किया तो हमारा गाड़ी हमें पता चल जाता है, अगर पार्किंग में कहीं खड़ा हो तो इसके अंदर बजर बजने लगता है। ये देखिए दोस्तों, इसको हम रिमोट की मदद से अपना ऑन भी कर सकते हैं। ये देखिए, ऑन और ऑफ। ये लास्ट वाला सिस्टम है, जब हम गाड़ी को लॉक करके कहीं जाते हैं तो लास्ट वाला इसका स्विच प्रेस करते हैं तो गाड़ी हमारा लॉक हो जाता है। एंटी थ्रस्ट सिस्टम जो है ना वो एक्टिव हो जाता है। जैसे जैसे ही कोई भी इसको टच करता है यह आवाज़ करने लगती है। तो दोस्तों देखिए, यह अभी जैसे ही मैंने टच किया और यह आवाज़ करने लगी। तो दोस्तों आवाज़ करने के साथ साथ दोस्तों इसका व्हील भी लॉक हो जाता है। जैसे भी हम गाड़ी को लॉक करके जाते हैं और इसका अलार्म सेट करके जाते हैं, इसको लॉक करके जाते हैं रिमोट की मदद से। अगर कोई भी बंदा इस गाड़ी को आगे पीछे करता है या फिर ले जाने की कोशिश करता है तो वह नहीं ले जा सकता। एक तो हमारा अलार्म बजने लगता है और हमारे गाड़ी के व्हील लॉक हो जाते हैं, बिल्कुल गाड़ी आगे पीछे नहीं जाएगा। तो दोस्तों अभी मैं आपको इसके सीट के नीचे का स्पेस दिखाऊंगा। सीट के नीचे इसके बैटरी भी है, प्लस काफ़ी बड़ा बूट स्पेस भी है, जिसमें हम बड़े आसानी से हमारा की की मदद से ही इसको ओपन कर सकते हैं। हम इसको जैसे ही की लगाते हैं और इसको हम लेफ़्ट की तरफ़ हल्का सा टर्न करते हैं और हमारा सीट ओपन हो जाता है दोस्तों, इसका लॉक खुल जाता है। देखिए दोस्तों कितना बड़ा स्पेस है इसके अंदर। एक बड़ा सा हेलमेट हम बड़े आसानी से रख सकते हैं। यह दोस्तों इसका एमसी भी दिया हुआ है जो कि प्रोटेक्शन के लिए रहता है। कोई भी शॉर्ट सर्किट होता है या ये हम कम कभी लंबे समय के लिए कहीं बाहर जा रहे होते हैं तो इसको हम ऑफ़ कर देते हैं, जिससे हमारा बैटरी एज इट इज़ बना रहता है और जब हम आते हैं तो हमें बैटरी जिस कंडीशन में छोड़ के गए वहीं मिलता है। ये दोस्तों इसका जो अंदर जो लाइट दिया हुआ है उसका स्विच दिया हुआ है, जो कि सीट की मदद से जैसे ही हम सीट ओपन करते हैं यह लाइट अपने आप जलने लगता है। जैसे जब भी हम कभी रात को कोई भी सामान अपने डिग्गी में से निकालते हैं तो बड़े आसानी मिल जाता है। दोस्तों यह इसका टूल किट दिया हुआ है जो कि कंपनी की तरफ से दिया हुआ है। और ये जो नीचे शाम सामने आपको कवर दिखाई दे रहा है, ये एक आयरन का कवर है, एल्युमिनियम बॉडी में कवर है। इसके अंदर एक लॉक लगा हुआ है। दोस्तों इसके नीचे गाड़ी का बैटरी रहता है जो कि lithium ion battery है, 60 वोल्ट 30 एच का बैटरी है। काफ़ी पावरफुल बैटरी है दोस्तों। देखिए तो कितना बड़ा आसानी से खुल गया। इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। जो सामने आपको दिखाई दे रही है नीचे, यह एक lithium ion battery है। काफ़ी पावरफुल बैटरी है, एक ही बैटरी है इसके अंदर। ये स्ट्रिप के मदद से यह बॉडी के साथ बिल्कुल टाइट रहती है। जैसे जब हम गाड़ी चलाते हैं, कहीं ब्रेकर के ऊपर जाते हैं तो बिल्कुल नहीं हिलता दोस्तों। अगर हिलेगा तो हमारा बैटरी ख़राब होने के चांस रहते हैं, इसलिए इसको बिल्कुल टाइट करके हमेशा रखना चाहिए। कभी भी हम बैटरी को निकालें या फिर हम चार्ज करें, अब दोबारा लगाएं तो इसका बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए कि हम इस स्टेप को प्रॉपर लगाएं। ये दोस्तों इसका कैरिंग हैंडल है, इसकी मदद से हम बैटरी को अंदर बाहर खींच सकते हैं या फिर एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। बैटरी बहुत ही छोटे साइज़ की बैटरी है और काफ़ी पावरफुल बैटरी है दोस्तों। यह 60 वोल्ट 30 एच का बैटरी है। ये देखिए दोस्तों इसका ये कवर है, लॉक हो गया, पता भी नहीं चलता दोस्तों हमारा बैटरी इसके अंदर है कि नहीं है। और इसके अंदर हम बड़ी आसानी से कोई भी सामान हमें मार्केट से ख़रीदना होता है, सब्जी भाजी वगैरह, इसके अंदर रख सकते हैं। दोस्तों यह इसका चार्जर है, बैटरी चार्जर। ये भी काफ़ी पावरफुल चार्जर है। ये हमारी बैटरी को चार से पाँच घंटे में चार्ज कर देता है दोस्तों। ये इसका बैटरी जब चार्ज होता है, जब charging के लिए लगाते हैं, इसको ऑन करते हैं तो इसमें कुछ इंडिकेशन दिए हुए हैं, इनको मैं बताऊंगा। और पीछे इसका एक कूलिंग फ़ैन दिया हुआ है। जब हम इसको charging में लगाते हैं तो दोस्तों इसके अंदर जो कंपोनेंट लगे होते हैं वो हीट होने लगते हैं, तो उन उन कंपोनेंट को कूलिंग के लिए इसमें एक फ़ैन दिया रहता है जो कि उनको कूल करके रखता है और हमारे चार्जर को सेफ रखता है। देखिए दोस्तों इसको मैंने सॉकेट के साथ लगा दिया है।
और ये इसका आउटपुट सॉकेट है दोस्तों। आउटपुट सॉकेट इसको हम अपनी गाड़ी के साथ कनेक्ट करते हैं बैटरी को चार्ज करने के लिए। हमारी गाड़ी में ये इसका इंडिकेशन दिया हुआ है, हमने इसको पोर्शन को ऊपर रखना है और गाड़ी में इंसर्ट करना है। दोस्तों, ये हमारा गाड़ी का फीमेल सॉकेट है, इसके अंदर हम चार्जर का आउटपुट इसके अंदर इंसर्ट करते हैं और अपनी बैटरी को चार्ज करते हैं। दोस्तों, इसके ऊपर ये कवर दिया हुआ है, इसको हम ऊपर नीचे करके इसको ओपन कर सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसको लगाने का तरीका देखिए, इसके ऊपर जो मैंने कट दिखाया था उसको ऊपर रखना है और इसमें इंसर्ट कर देना है, प्रॉपर इंसर्ट करना है दोस्तों, इसको लूज़ नहीं छोड़ना है। अभी हम अपने चार्जर को ऑन करेंगे। दोस्तों, ये इसमें इंडिकेशन आ गया, जो रेड एलईडी दो हैं, एक तो इसका इनपुट को शो करती है, एक आउटपुट को शो करती है। दोस्तों, इस चार्जर को रन करने में हल्का सा टाइम लेता है, ये दो तीन सेकंड का टाइम लेता है। इसके बाद ही यह power हमारी बैटरी को देता है, charging charging वोल्टेज हमारी बैटरी को देता है। देखिए दोस्तों, हमारा चार्जर बैटरी को चार्ज करने लगा। इसके अंदर बैटरी की हेल्दी कंडीशन को दिखाने के लिए चार ग्रीन एलईडी हैं, जो कि जैसे ही हमारा बैटरी फुल चार्ज हो जाता है तो इसकी चारों एलईडी जलने लगती हैं और हमारा चार्जर ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। ऑटो कट सिस्टम दिया हुआ दोस्तों इसमें। तो दोस्तों, अभी मैं गाड़ी को रन करके आपको दिखाऊंगा कि गाड़ी हमारा कैसे चलता है, लो मोड पे कैसे चलता है और हाई मोड पे कितना speed में चलता है। तो दोस्तों, मैंने दो दिन से अभी गाड़ी को चार्ज नहीं किया है, इसका चार्ज हल्का सा कम है, 65 के आसपास इसका चार्ज, फुल चार्ज 65 शो करना चाहिए, लेकिन यह 60 के आसपास शो कर रहा है। तो दोस्तों, इससे इसकी speed, speed के ऊपर हल्का सा फ़र्क पड़ेगा। हमारी गाड़ी रन करेगी, प्रॉपर जाएगी, लेकिन जो लो speed में 30 तक जाती थी वह 28 तक जाएगी और जो हाई speed में 48 के आसपास चलेगी गाड़ी। दोस्तों दोस्तों गाड़ी काफ़ी पावरफुल गाड़ी है। इसके ऊपर तीन आदमियों को बिठा के मैंने गाड़ी चला के देखा है, गाड़ी बिल्कुल स्मूथ चलता है। ये देखिए दोस्तों, ये लो मोड में चल रही है, जैसा कि मैंने पहले बताया था। ये अपना speed, मैक्सिमम speed तीन से चार सेकंड के अंदर कवर कर लेता है। जीरो से लेकर ट्वेंटी एट तक तीन से चार सेकंड में पहुंच जाता है। देखिए दोस्तों, अभी ये लो मोड पे चल रही है, ट्वेंटी एट का speed पे गाड़ी चल रही है, बिल्कुल स्मूथ चल रही है। दोस्तों, इसमें फील बिल्कुल फील नहीं होता कि हम electric scooty चला रहे हैं, हमें बिल्कुल एक्टिवा की तरह लगता है। अभी मैंने हाई मोड पे कर दिया है, मीटर पे भी दो का इंडिकेशन आने लगा है। ये देखिए दोस्तों, तीन से चार सेकंड के अंदर ये अपना मैक्सिमम speed पे पहुँच गया है। देखिए दोस्तों, गाड़ी का mileage भी काफ़ी अच्छा है। एक बार चार्ज करने से अगर आप लो speed में चलाएँगे तो 80 से 90 का एवरेज देता है और हाई speed में चलाएँगे तो पचहत्तर तक जाती है दोस्तों। हाई speed में थोड़ा सा mileage कम हो जाता है इसको, क्योंकि battery के ऊपर लोड पड़ता है। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कि आप इलेक्ट्रिक व्हीकल का इस्तेमाल करें और अपने पैसे की बचत करें। दोस्तों, इलेक्ट्रिक व्हीकल से अपने हमारे पैसों की ही बचत नहीं होती, इससे हमारे देश के अंदर जो भी पॉल्यूशन पेट्रोल डीजल की गाड़ियाँ चलने से होता है, उससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। बिल्कुल पॉल्यूशन लेस गाड़ी है, इसमें न तो हमारा कोई साउंड पॉल्यूशन होता है, ना ही कार्बन का पॉल्यूशन होता है। ये बिल्कुल स्मूथ गाड़ी है और बहुत ही आनंद आता है इसको चलाने में। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और दोस्तों को शेयर करें और दोस्तों को electric scooter ख़रीदने के लिए मोटिवेट करें, जिससे उनका भी पैसा बचत हो और हमारा कंट्री पॉल्यूशन लेस रहे। तो दोस्तों, मैं अपना वीडियो समाप्त करता हूँ। अगले वीडियो में फिर मिलूँगा। जय हिंद दोस्तों।